पूरे दुनिया में इसलाम का आक्रमन हुआ, स्पेन से मंगोलिया तक छा गया, दिरी दिरे कालकर्म में वहां के लोग जागे, उन्होंने आक्रमन कारियों को पराष्ट किया, तो अपने कारिक्षित्र में इसलाम सिकुड गया, सब ने सब बदल दिया, अब विदेशी तो यहां से चले गए, लेकिन इसलाम की पूजा कहां सुरक्षित चलती है, यहीं सुरक्षित चलती है, कितने दिन हुए, कितने शतक हुए, यह चल रहा है सहा जीवन, इसको न पहचानते हुए, और आपस के भेदों को ही बरकरार रखने वाली नीती चलाना, ऐसा करेंगे तो कैसा होगा, किसी ने इसको समझाना चाहिए न, यह समझदारी पक्की होती, तो हम अलग दिखते हैं, इसलिए अलग है, इस विचार से देश नहीं तूटता, सभी को यह समझना आवश्चत है, यह मात्रभूमी हमारी है, यह भूल कर, हमारी पूजाएं अलग अलग है, दो-चार विदेशी भी है, फिर भी एक समाज के नाते हम इस देश के हैं, हमारे पूरवज इस देश के पूरवज है, इस वास्तविक्ता को क्यों हम स्विकार नहीं कर पा रहे हैं, हमारी जो विशिष्टता है, विविधता है, वो हमारे अलगाव का कारण बनती नहीं, बाकी दुनिया में बनती है, लिकिन हमारे देश में प्राचिन समय से सब को समन्वाई के साथ साथ चलाने वाली संस्कृती विद्यमान है,